यूपी हो या फिर बिहार हो, ये वाली lunch thali ना बहुत पसंद की जाती है और सभी की फेवरेट होती भी है। तो चलिए देख लेते हैं कि हमने इसे कैसे बनाया है। तो यहाँ पर हमने लेना है एक कटोरी के जितना अरहर की दाल या फिर तुअर दाल भी इसको बोलते हैं। और दाल को क्या करना है ना, पानी डालकर तीन से चार बार इसे काफ़ी बढ़िया से रगड़ कर साफ़ कर लीजिएगा, क्योंकि जो मार्केट वाली दाल होती है आप देख सकते हैं ये साफ़ करने पे वाइट वाइट आपको दिख रहा है ना पानी में, तो प्रिजर्वेटिव इस्तेमाल किया जाता है जिससे कि काफ़ी क्वांटिटी में होती है दाल तो ख़राब ना हो, तो इसीलिए दाल को ना काफ़ी बढ़िया से साफ़ करना ज़रूरी है। तो दाल को साफ़ करने के बाद आपको इसे डालना है कुकर में, क्योंकि ये दाल तो कुकर में ही बनाएंगे। और फिर इसमें डाल देते हैं पानी। तो जिस कटोरी से हमने दाल ली थी उसी से हमने तीन कटोरी के जितना पानी डाल दिया है। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे, आधी चम्मच हल्दी डालकर, और दाल को हम मीडियम फ्लेम पर तीन से चार सीटी लगा लेंगे। तो चलिए दाल को रख देते हैं कुक होने के लिए, तब तक आगे की प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो एक कटोरी हमने चावल ले लिया हुआ है, यहाँ पर मैं तीन लोगों के लिए बना रही हूँ। तो एक कटोरी हमने चावल लिया है और ये चावल की जो रेसिपी है ये एकदम परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ बनाइएगा ना तो आपके जो चावल हैं एकदम खिले खिले बनेंगे, बिल्कुल भी स्टिकी नहीं होंगे। तो चावल को भी हम तीन से चार बार रगड़ कर काफ़ी अच्छे से साफ़ कर लेंगे। आप जो भी चावल खाते हो वही इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चावल को जो है आप किसी कटोरी ग्लास से अगर मेज़रमेंट करके बनाएंगे ना तो आपका चावल एकदम परफेक्ट बनता है, चाहे आप बिगनर हो या फिर आप प्रोफेशनल हो, कैसे भी हो। अगर आप मेज़रमेंट के हिसाब से कोई चीज़ें करते हैं ना तो वो प्रॉपर अच्छे से बनती है। तो चावल हमने धुल लिया है, इसे कोई हमने सोक करने के लिए बिल्कुल नहीं रखा है, इसे हम तुरंत बना रहे हैं। एक छोटा चम्मच हमने देसी घी ऐड किया है क्योंकि इससे इसका टेस्ट भी अच्छा आता है और चावल भी काफ़ी खिले खिले बनते हैं। तो जिस कटोरी से हमने चावल लिया था ना उसी से यहाँ पर हम एक कटोरी पहले पानी डाल दिए हैं और ये आधी कटोरी से थोड़ा कम पानी, यानी कि सवा कटोरी आप समझ सकते हैं, इतना पानी हमने डाला है एक कटोरी चावल के लिए। और चावल भी हमने रख दिया है कुक होने के लिए, हाई फ्लेम पर दो सीटी लगा लेंगे। तो जब तक दाल और चावल अच्छे से पक रहा है, यहाँ पर हमने कच्चे आलूओं को छील कर साफ़ कर लिया है और अब इसके हम टुकड़े में कट कर लेते हैं आलूओं को। तो ये आलू की जो भुंजिया है ना, आपको जैसे इसके टुकड़े पसंद हो, छोटे बड़े लंबे, उस हिसाब से आलूओं की कटिंग आप कर सकते हैं। बनाना तो हमें आलू भुंजिया ही है। तो आलूओं को ना पतले पतले कट करेंगे ना तो इसकी जो भुंजिया है बहुत ही कुरकुरी बनती है और ये देखने और खाने में भी अच्छी लगती है। तो काटने के बाद फिर से हम इसे एक बार साफ़ कर लेते हैं पानी से। और ये आलू भुंजिया आप ज़्यादा क्वांटिटी में भी बना सकते हैं क्योंकि ये दाल चावल के साथ तो बहुत ही अच्छी लगती है। तो अब हमने लेना है कढ़ाई, उसमें डालना है दो चम्मच सरसों का तेल। तेल भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। और तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा तो एक चम्मच जीरा ऐड कर देंगे, आधी चम्मच के जितना हल्दी पाउडर, और अब इसे काफ़ी बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। और ये वाली भुंजिया को ना आप धीमी आंच पर पकाइएगा तो बहुत ही कुरकुरी, बहुत ही क्रिस्पी बनती है। और ये वाली भुंजिया में हम कोई भी मसाले ऐड नहीं करने वाले हैं। तो इसको ढक देते हैं तीन से चार मिनट के लिए। और ये देखिए बीच में हमने एक दो बार चलाया भी है ताकि ये जले नहीं।
और वापस से हमने इसको चला लिया है तो अब इसमें ऐड करेंगे कटी हुई हरी मिर्ची और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। आप चाहें तो नमक और हरी मिर्ची स्टार्टिंग के टाइम पे भी ऐड कर सकते हैं, बट हरी मिर्ची मुझे ना बहुत ज़्यादा भुनी हुई बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है। आप मेरी रेसिपी में अक्सर देखते होंगे मैं मिर्ची जो है ना वो अक्सर बीच में ही ऐड करती हूँ, मतलब थोड़ी cooking के बाद, क्योंकि भुनी हुई मिर्ची मुझे बिल्कुल नहीं पसंद। आप चाहें तो पहले भी ऐड कर सकते हैं। और बस अब इसको दो मिनट के लिए और पका लेंगे। तो ये जो आलू की भुजिया है ना, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है क्योंकि इसमें कोई मसाले नहीं होते हैं, बहुत ज़्यादा तेल भी नहीं होता है। और ये पूड़ी पराठे रोटी के साथ तो अच्छी लगती ही है और dal chawal के साथ तो भाई ये एकदम बेस्ट इसका कॉम्बिनेशन होता है, dal chawal और आलू की भुजिया। यूपी और बिहार वाले तो समझ सकते हैं भाई इसका जो टेस्ट है ना। तो आलू हम आलू की जो सब्जी है, आलू की जो भुजिया है वो हमारी तैयार है और दाल भी अच्छे से कुक हो चुकी है, देख सकते हैं ना एकदम परफेक्ट बनी हुई है, ना तो बहुत ज़्यादा गाढ़ी है ना बहुत ज़्यादा पतली। तो चलिए अब क्या करते हैं, तड़का लगाने की तैयारी करते हैं। तो हमने डालना है कढ़ाई में दो चम्मच सरसों का तेल। ये तड़का हम सरसों के तेल में लगा रहे हैं, आप चाहें तो बटर या फिर घी में भी लगा सकते हैं। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा तो बारीक कटा हुआ लहसुन, थोड़ा सा जीरा ऐड करेंगे और दोनों चीज़ों को ना धीमी आंच पर काफ़ी बढ़िया से आप इसे भून लीजिएगा। फिर इसमें ऐड कर देंगे सूखी लाल मिर्ची, आप हरी मिर्ची भी डाल सकते हैं और थोड़ी सी हींग ऐड कर देते हैं। और इन सारी चीज़ों को ना आप धीमी आंच पर ही भूनिएगा, क्योंकि जो तड़का होता है ना उसको आप धीमी आंच पर धीमे धीमे पकाएंगे तो उसका जो टेस्ट है वो भी काफ़ी अच्छा आता है और ये जलता भी नहीं है। अब इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटे हुए टमाटर, जो कि हमने तीन टमाटर लिए थे मीडियम साइज़ के। और टमाटर को भी सॉफ्ट होने देंगे, थोड़ा सा ढक देते हैं ताकि ये जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। तो देख सकते हैं ना टमाटर काफ़ी बढ़िया से सॉफ्ट हो चुका है। तो हल्का हल्का सा इसे मैश कर देंगे, पूरी तरीके से मैश नहीं करेंगे। अगर आपको ऐसे साबुत या खड़े टमाटर नहीं पसंद है ना, जैसे कुछ कुछ बच्चे होते हैं नहीं पसंद होता है, तो भाई आप टमाटर की प्यूरी ऐड कर सकते हैं और क्या ही कहा जा सकता है, है ना। तो बस अब इसमें दाल को ऐड कर देंगे। और अगर आपको बहुत ज़्यादा पतली दाल पसंद है तो इस टाइम पे आप गर्म पानी काफ़ी अच्छे से गर्म कर लें, खौलता हुआ पानी इसमें डाल सकते हैं। या फिर अगर आपको बहुत ज़्यादा गाढ़ी दाल पसंद हो तो पानी की क्वांटिटी आप कम कर सकते हैं। वैसे हमारे यहाँ जो अरहर की दाल होती है, पर्सनल मुझे जो है ना बहुत ज़्यादा थिक वाली नहीं पसंद है। चना दाल वगैरह तो गाढ़ी अच्छी लगती है, बट अरहर की दाल पतली बहुत ज़्यादा मुझे नहीं पसंद। तो इसको भी हमने थोड़ी देर के लिए पका लिया था, क्योंकि हमने पानी वगैरह कुछ ऐड नहीं किया है। तो तड़का हमारा तैयार था, एक दो मिनट और पका लिया है। गैस को बंद करके खूब सारी कटी हुई फ्रेश हरी धनिया की पत्ती डालेंगे, इससे इसका फ्लेवर भी अच्छा आता है और लुक तो भाई अच्छा लगता ही है। तो चलिए दाल भी हमारी रेडी है, सब्जी भी हमारी बन चुकी है और चावल की भी गैस निकल चुकी है कुकर से।
और ये देख सकते हैं ना कि कितने खिले खिले चावल बने हैं, बिल्कुल भी चिपके नहीं है, कोई मैसी नहीं है, देख सकते हैं ना एकदम अलग अलग से हैं। तो बस सारे खाने की जो cooking है वो हो चुकी है। अब बारी आती है प्लेटिंग की, यानी कि थाली लगाने की। तो आपको एक थाली ले लेना है क्योंकि ये वाला खाना ना तो थाली में ही अच्छा लगता है। तो चावल सर्व कीजिए, फिर ये भुंजिया रखिए। ये यूपी और बिहार हो या फिर कहीं का कोई भी हो, सभी को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद होती है क्योंकि ये बहुत ही सिंपल होती है। और ये वाला खाना ना तो शायद ही कोई होगा जिसे नहीं पसंद होगा। तो दाल में लास्ट में ऐड करेंगे एक चम्मच देसी घी, थोड़ी सी प्याज ऐड कर देते हैं और हरी मिर्ची, ये तो बिल्कुल मत भूलिएगा। तो बस फाइनल हमारी ये बहुत ही सिंपल सी lunch thali तैयार है। तो उम्मीद करते हैं कि आज की रेसिपी, आज की ये थाली आपको आई होगी पसंद। तो वीडियो को लाइक और शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, थाली की और भी रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो चैनल पर है, आप चेकआउट कर सकते हैं। और ये वाली रेसिपी ना कैसी लगी मुझे ज़रूर से बताइएगा। और हाथ से खाने का जो मज़ा है ना उसकी बात ही कुछ और है। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो के साथ एक नई रेसिपी में। तब तक के लिए इस रेसिपी को आप एंजॉय कीजिए, अपना फीडबैक हमारे साथ शेयर कीजिए और रेसिपी पसंद आएगी तो फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा।